आज हम देखेंगे सर्वसमिकाओं के प्रयोग द्वारा गुणनखंडन से संबंधित साधारण गलतियां। गलती एक, बीजीय व्यंजक यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के पदों की व्यवस्था यानी अरेंजमेंट ऑफ टर्म से जुड़ी गलती। यदि बच्चों को इस व्यंजक का गुणनखंडन यानी Factorisation सर्वसमिकाओं यानी identities के उपयोग द्वारा करने के लिए कहा जाए तो कुछ बच्चे पदों को मानक रूप में न देखकर भ्रम में पड़ जाते हैं और इसका गुणनखंडन नहीं कर पाते। गुणनखंडन करने के लिए हमें पदों को व्यवस्थित करना आवश्यक है। दिए गए व्यंजक में x का वर्ग और उनचास पूर्ण वर्ग है, इसलिए हम इस व्यंजक को इस प्रकार व्यवस्थित कर सकते हैं। अब इसका गुणनखंडन हम इस सर्वसमिका की सहायता से कर सकते हैं। इसका गुणनखंडन होगा कोष्ठक में x ऋण सात कोष्ठक का वर्ग। क्या अब आप ऋण x का वर्ग धन पच्चीस का गुणनखंडन कर पाएंगे? स्वयं प्रयास कीजिए। गलती दो, सर्वसमिका के चयन में गलती। यदि कुछ बच्चों से बीजीय व्यंजक x का वर्ग ऋण छह एक्स धन नौ का गुणनखंडन करने के लिए कहा जाए तो वे जल्दबाजी में जवाब देते हैं कोष्ठक में x धन तीन कोष्ठक का वर्ग, जो कि एक गलत जवाब है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ बच्चे देखते हैं कि नौ पूर्ण वर्ग है और चर x भी वर्ग के रूप में है, इसलिए उन्हें लगता है कि दर्शाए बीजीय व्यंजक का गुणनखंडन करने के लिए सर्वसमिका एक का प्रयोग होगा। उनका ध्यान यहाँ जाता ही नहीं कि x वर्ग और छह एक्स के बीच में ऋण चिन्ह है। चूंकि दर्शाए बीजीय व्यंजक में x का वर्ग और छह एक्स के बीच में ऋण चिन्ह है, इसलिए यह सर्वसमिका दो का प्रयोग होगा। इसलिए बीजीय व्यंजक x का वर्ग ऋण छह एक्स धन नौ का वांछित गुणनखंडन कोष्ठक में x ऋण तीन कोष्ठक का वर्ग है। गलती तीन, सर्वसमिका a का वर्ग ऋण b का वर्ग बराबर कोष्ठक में a धन b गुणा कोष्ठक में a ऋण b का प्रयोग सही तरीके से न कर पाना। कुछ बच्चे सर्वसमिका a का वर्ग ऋण b का वर्ग बराबर कोष्ठक में a धन b गुणा कोष्ठक में a ऋण b का प्रयोग सही तरह से नहीं कर पाते, जैसे कि वे बीजीय व्यंजक नौ x का वर्ग ऋण छत्तीस का गुणनखंडन जल्दबाजी में इस प्रकार करते हैं।
जो कि गलत तरीका है। ध्यान रहे, यह पहला पद 9x का वर्ग है, जो कि कोष्ठक में पद 3x का वर्ग है। इसी तरह 36 संख्या 6 का वर्ग है। इस तरह से यहाँ a बराबर 3x और b बराबर 6 है, इसलिए सही गुणनखंडन होगा कोष्ठक में 3x धन 6 गुणा कोष्ठक में 3x ऋण 6। तो आज हमने देखी सर्वसमिकाओं के प्रयोग द्वारा गुणनखंडन से संबंधित साधारण गलतियां।